Hello everyone, welcome back to our channel Anytime Nursing. जैसा कि आपको वीडियो में दीख रहा होगा कि आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले वो है डिप्थीरिया. डिप्थीरिया, Communicable Disease के अंदर जो सीरीज हमने स्टार्ट करी है, उसी के Continution के अंदर हम पढ़ रहे हैं. और Communicable Disease एक Important Topic होता है, चाहे कोई भी एक्जाम हो, CHO हो, AIMS का कोई एक्जाम है, या फिर जिसे ESIC का एक्जाम होने वाले हैं, तो आज की वीडियो के अंदर हम उसी को थोड़ा डिटेल में डिसकस करेंगे, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बर आएं, तो प्लीज मेरे च सबसे पहले अगर हम कॉजिटीव एजेंट की बात करें कि डिप्तिरिया कौन सा एजेंट है जो डिप्तिरिया कॉस करवाता है, तो कॉजिटीव एजेंट है इसका कौरीने बैक्टिरियम डिप्तिरियाई, अगर बात करें कि कैसा और्गेनिजम है या कैसा बैक्तिरिया है वो कैसा होता है जैसे Chinese letters होते है इस तरह से ये इस तरह से होता है ठीक है और इसको cleps, lofler, bacteria भी बोला जाता है ध्यान रखना ये important चीज़े कि कौरिने बैक्टिरियम, diphtheria ही जो है उसको cleps, lofler, bacteria भी बोला जाता है अगर बात करें हम incubation period की मतलब कि जो positive agent body में enter हुआ है और first जो symptom आये उस पीछ का time duration जो हमने discuss करा था previous वीडियो में उसको incubation period बोला जाता है तो यहां पर incubation period है इसका 2 to 6 days और अगर communicable period की बात करें कि कौन से period के अंदर ये सबसे जादा spread होता है तो वो होता है 14 to 28 days after the appearances of the symptoms मतलब कि symptoms arise होने के 14 से 28 days के बाद में क्या होता है में सबसे आता है şu community able होता है में अगर age की बात करें तो age यह है 1 to 5 year age जो है उसके अंदर सबसे common होता है नेक्स बात करते हैं कौन से season में होता है तो यह winter में होता है । रूट की बात करें तो यह respiratory root और non-respiratory root दोनों से ही spread हो सकता है और mode of infection की बात करें तो droplet infection mainly होता है अब next जो important चीज़ हम देखते हैं वो है sign and symptoms कि कौन-कौन से sign and symptoms होते हैं diphtheria के सबसे पहला आता है pseudomembrane pseudomembrane का मतलब होता है false membrane false membrane ठीक है? false membrane का मतलब क्या होता है कि जो हमारे oral cavity के अंदर organs है उसके उपर क्या होता है एक membrane बन जाती है इस तरह की एक layer बन जाती है ठीक है और वो layer क्या करती है it covers the tonsils, larynx और pharynx ठीक है उसको cover करती है और यह membrane का color कैसा होता है? grayish और yellowish membrane can't be wipe out and cause the bleeding ठीक है वो membrane ऐसी होती है कि जैसे इस rash के ओपर यह tonsils के ओपर membrane बनी हुई है तो अगर आप इसको wipe out करने की कोशिश करेंगे मतलब कि इसको साफ करने की माल लिजे कोई cloth ले लिया या आपने tissue से clean करेंगे तो वो remove नहीं हो पाएगी ठीक है? वो बहुत thin होती है तो बहुत बार जो people होते हैं जो patients होते हैं उनके जो care giver हैं वो कोशिश करते हैं वो नहीं हो पाता है और अगर कोशिश करते हैं तो वो क्या करता है? ब्लेडिंग वहां से ब्लेडिंग भी arise बहुत बार होती है नेक्स इसके अंदर कौन कौन से symptom होते हैं इसके अंदर होता है बुल नेक appearance ठीक है? बुल नेक appearance का मतलब होता है कि जो उसका throat वाला पार्ट होता है वो बाहर से बहुत जादा क्या हो जाता है? यह फिर हम बूल सकते हैं कि नेक पार्ट का क्या हो जाता है? अंलार्जमेंट हो जाता है अब क्या है कि जैसे कि हम लेख हरे हें कि tonsils involved हो हो रहा है तो tonsils involved होने की वझे से voice का क्या हो जाता है? harshness हो जाती है कि भारी भारी आवाज आने लगती है मतलब बच्चा जब तो जब वह स्वैलो करेगा बच्चा कुछ भी निगलने की कोशिश करेगा तो बहुत डिफिकल्टी होगी पेन होगा और वहाँ पर स्वैलिंग होगी ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं कि डाइगनोसिस कैसे किया जाता है डिफिरिया के डाइगनोसिस के लिए टेस्ट यूज किया जाता है जिसको बोलते हैं शिक टेस्ट की यह भी स्पैलिंग राइट है शिक टेस्ट की यह स्पैलिंग भी राइट है शिक टेस्ट जो है इसको हम आगे थोड़ा डीटेल में explain करेंगी कि शेक्टेस्ट एक्चिली होता क्या है कैसे किया जाता है और कैसे पता चलता है शेक्टेस्ट के द्वारा की बच्चे के अंदर डिप्थेरिया है उससे पहले हम देखते हैं prevention डिप्थेरिया के लिए DPT का वैक्सीन लगाया जाता है DPT होता ह है डिप्थेरिया पर्टेस और टीटेनस यह एक तरह का कंबाइंड वैक्सीन होता है जो तीनों डीसी के लिए साथ में दिया जाता है और उसका डूरेशन होता है वहां से उसे चेक कर सकते हैं और DPT जो होती है वह एक पेंटावेलेंट जो वैक्सीन होता है उसके अंदर भी इंक्लूड करा गया है और पेंटावेलेंट भी आई-एम से दिया जाता है और पॉइंट फाइफ एमेल डोस होती है डीपीडी वैक्सीन जो होता है वो तीन जो इसकी डूरेशन है या तीन जो डोस है उसके बाद में इसका बूस्टर डोस दिया जाता है और बूस्टर डिया जाता है 16 to 24 विक्स में उसका भी जो रूट है और जो डोस है वो क्या होता है सेम होता है ठीक है और क्या होता है कि 5 years के बाद में क्या होता है कि अगर किसी को vaccine नहीं लगा है मान लिज़े DPT का तो उस time पर DPT का vaccine नहीं लगेगा मतलब उसके अंदर DT vaccine दिया जाता है only diphtheria और titanus का दिया जाता है ठीक है और यह कब दिया जाता है 5 to 6 year children के अंदर उसका भी dose कितना है 0.5 ml और root है IM अब हम बात करते हैं chic test की कि हमने जो देखा कि जो diphtheria है उसके diagnosis के लिए क्या करा जाता है तो shape test कैसे किया जाता है सबसे पहले क्या करा जाता है कि left arm के अंदर diphtheria toxoid दिया जाता है ठीक है और other है मतलब कि right hand के अंदर diphtheria antitoxin दिया जाता है ठीक है उन दोनों को देने के बाद में after 72 hours में induration को चेक करा जाता है induration एक तरस हम बोल सकते है swelling जैसे कि जब भी हम जो AST करते है मतलब after sensitivity test है ना या फिर हम बोल सकते है कि जो test dose दी जाती है antibiotics वगेरा के लिए उसी तरस है जैसे कि Montex test के अंदर भी करा जाता है तो induration को check किया जाता है मतलब swelling को check किया जाता है अगर swelling या induration दोनों hands में है तो test कैसा है positive है अगर induration नहीं है मतलब की test negative है और अगर सिर्फ एक hand के अंदर induration है means क्या है doubtful है मतलब कि हमें test को या तो revise करना होगा या हमें कोई और test करना होगा तो ये exam के अंदर वैसे तो इतना important नहीं है वर हमें पता होना चाहिए कि shift test actually होता क्या है तो ये था हमारा आज का video उम्मीद है आपको पसंद आया है अगर पसंद आया है तो प्लीज इसको like करें अपने friends के साथ में share करें और अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं करा है तो please मेरे चैनल को subscribe करें तो चलिए अब मिलते हैं next video में